सभी बच्चों को नमस्कार। हम बात कर रहे थे NEET physics के जो पीवाईक्यूज़ हैं उनका वीडियो अपलोड कर रहे थे, उनका सोल्यूशन प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहे थे, कर रहे हैं, थे नहीं, ठीक है। उसके तहत हम बात कर रहे हैं यूनिट्स एंड मेजरमेंट की। अगला क्वेश्चन बेसिक खिदमत है आपके सामने, देखिए और एंजॉय करिए NEET physics P Y Qs topic units and measurement. देखिए ये क्वेश्चन पीएमटी दो हज़ार दस का है। क्वेश्चन को जब तक हम पढ़ते हैं तब तक आप उसका पिक्चर देख देख करके आनंदित होइए कि how sweet this question is looking to you. Question कह रहा है कि the dimensions of निकालना है one upon half epsilon naught E square where epsilon naught is the permittivity of free space and E is the electric field. Half epsilon naught E square. अगर ध्यान से देखें, देखिए मान लीजिए हमको फार्मूला आते, पहले बोर्ड पे आते हैं, आपको dimension half epsilon naught E square की निकालनी है और उन्होंने कहा जहां पर ई जो है वो है electric field और एप्सिलॉन not है आपका permittivity of free space. पहले तो हम फॉर्मूला निकालते हैं, फिर आपको बताते हैं कि लिखा क्या है एक्चुअली में। देखो अब एक्चुअली में तो आपको ई की डायमेंशन मालूम होनी चाहिए, एप्सिलॉन not की मालूम होनी चाहिए और डायरेक्ट लिख दें, लिख देंगे उठा करके, ठीक। लेकिन हम मान लेते हैं कि नहीं मालूम, बोले हाँ ठीक ही हो, यही मानिए आप। तो हम वो फॉर्मूला सर्च करके ला रहे हैं जहां पर एप्सिलॉन not होता है। तो आप कहें कूलाम्स लॉ में होता है, चलिए वहां से सर्च करते हैं। एफ बराबर one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon R square होता है। तो अगर हम कहें एप्सिलॉन not की वैल्यू क्या होगी, तो एप्सिलॉन not इधर ट्रांसफर कर दो, मल्टीप्लाई में आएगा, और एफ को इधर ले आओ, तो एप्सिलॉन not की वैल्यू आएगी one upon four pi Q one Q two upon R square, है ना। अब ई पे आ जाओ, electric field का फॉर्मूला क्या होता है, तो हम जानते हैं फोर्स पर यूनिट चार्ज ये electric field होता है, तो ई को एफ अपान क्यू लिख सकते हैं। तो जब आप half epsilon naught E square लिखेंगे तो देखिए हाफ से कोई मतलब नहीं है, एप्सिलॉन not में फोर पाई से कोई मतलब नहीं है, तो एप्सिलॉन not को क्या लिखेंगे, Q one Q two upon R square, और ई स्क्वायर करेंगे तो आएगा एफ, सॉरी एफ भी तो होगा, F R square, F R square, और ये होगा एफ अपान क्यू का स्क्वायर। सही कह रहा हूं ना मैं?
तो यानी कि जब इसको खोलेंगे तो आएगा Q one Q two upon F R square into F square upon Q square. देखो क्यू वन क्यू टू की जो भी डायमेंशन निकलेगी, अभी हम क्यू बराबर I T से निकालेंगे तो मल्टीप्लाई करेंगे तो स्क्वायर ये भी तो आएगी वैल्यू, सेम चीज लिखी है ना, तो ये तो कैंसिल हो गया, एक एफ से एक एफ कट गया, तो actually formula F upon R square बना। हम डायमेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू से लिख रहे हैं, अदरवाइज हमने फोर पाई को हटा दिया, वो हाफ को हटा दिया, अब डायमेंशन के पॉइंट ऑफ व्यू से हम लिख रहे हैं। तो एफ की डायमेंशन क्या होती है, M L T inverse two, और एल स्क्वायर की आर स्क्वायर की एल स्क्वायर, तो M L inverse T inverse two. तो इसकी इसकी जो डायमेंशन होगी होगी M L inverse T inverse two, ठीक। तो इसका जो पार्ट आपका सही है इसमें that is B part, ठीक है। तो पहले तो आपने ये फॉर्मूला नोट किया। अब ध्यान से देखो ये क्वेश्चन लिखा क्या है। अगर आपने अगर तो नहीं कहेंगे, पढ़ाई होगा तभी आप तैयारी कर रहे हैं, तभी आप इस वीडियो को देख रहे हैं, अगर लेकिन लगा देते हैं, अगर आपने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पढ़ी हो तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में कहा गया था electric field भी होता है और मैग्नेटिक फील्ड होता है, एनर्जी के फॉर्म में ये वेव आगे बढ़ती है। तो उसकी एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम जो electric field की बताई गई थी वो half epsilon naught E square बताई गई थी। तो एक्चुअली में ये फार्मूला किस चीज का लिखा है, energy per unit volume, energy density का फार्मूला है। तो एनर्जी डेंसिटी क्या होती है, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम। तो एनर्जी की dimension M L square T inverse two और वॉल्यूम की एल क्यूब, इसको ऊपर ले जाओगे तो यही आपका आंसर आ गया ना। तो अगर आपको पहले से मालूम है कि ये फार्मूला किस चीज़ का लिखा हुआ है तो आपको ये एप्सिलॉन not और ई और खानदान ये वो दाम तेकड़ा कुछ नहीं करना है, डायरेक्ट फार्मूला लिख दीजिएगा, ठीक है। क्योंकि अब इसका फार्मूला डायमेंशन डायरेक्ट नहीं याद हो सकती, वो एक अलग बात है, लेकिन ये मालूम होनी चाहिए, ठीक है। और अगर हम कहें ये और किसी चीज़ की डायमेंशन होती है तो आप कहेंगे प्रेशर की भी डायमेंशन होती है। तो कभी आपसे इक्वेट करा दें कि ये डायमेंशन किसके इक्वल होती है, तो प्रेशर के बराबर होती है। यही डायमेंशन स्ट्रेस की होती है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, मतलब कुछ चीज़ें एक जैसी होती हैं, वो आपसे कहेंगे what is the dimension of this, this dimension is equal to the dimension of, तो प्रेशर की निकालेंगे तो पहले इसकी डायमेंशन निकालो, फिर देखो किसकी किसी डायमेंशन उससे मैच होती है, ठीक है। इसको पढ़िएगा next next video. Thank you.